बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel Shukla study point में। मैं शिवम शुक्ला आप सभी दोस्तों का हार्दिक स्वागत करता हूँ। आज के वीडियो के माध्यम से हम लोग चर्चा करेंगे महासंग्राम रिवीजन क्लास के बारे में, जो कि 2024 और 25 की परीक्षाओं के लिए बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण होगा। मध्यकालीन इतिहास के बारे में चर्चा करेंगे। मध्यकालीन इतिहास में आपको history of modern world पढ़ना होता है, जैसे राम मनोहर लोहिया अवध विश्वविद्यालय, माँ शाकुंभरी यूनिवर्सिटी या ऐसे कई विश्वविद्यालय हैं, mjpru हो गया और भी कई विश्वविद्यालय जिनकी परीक्षाएँ ऑब्जेक्टिव भी होती हैं। ऑब्जेक्टिव और लिखित दोनों के लिए लेक्चर बहुत ही महत्वपूर्ण होगा, क्योंकि इस वीडियो में मैंने छोटे प्रश्नों को भी रखा और बड़े प्रश्नों को भी रखा है। तो जो अति लघु उत्तरीय प्रश्न होंगे, लघु उत्तरीय, दीर्घ उत्तरीय, वो तो तैयार ही होंगे। इसके अलावा बहुविकल्पीय भी आपके बहुत ज़्यादा तैयार होने वाले हैं। तो history of modern world वो भी चौदह सौ तिरपन से लेकर के 1950 तक के इतिहास के बारे में हम समझेंगे और बहुत ही महत्वपूर्ण महत्वपूर्ण प्रश्नों को लगभग मैंने रखा है, बहुत ही संख्या में मैंने प्रश्नों को रखा है और जो इंपॉर्टेंट है उनको मैं तीव्र गति से बताते हुए आगे बढ़ूंगा। ठीक है, चलें, पहला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर आ चुका है। पुनर्जागरण से आप क्या समझते हैं या क्या आशय है? पुनर्जागरण का आशय होता है पश्चिमी सभ्यता के विकास में, इसका संबंध चौदहवीं शताब्दी या सोलहवीं शताब्दी के बीच में, मतलब चौदहवीं से सोलहवीं शताब्दी के बीच में माना जाता है। उस संस्कृति मतलब के बीच उस सांस्कृतिक प्रगति से है जो प्राचीन और लौकिक रोमन यूनानी सभ्यता से प्रभावित थी। मतलब कि एक दोबारा से जन्म या दोबारा से एक प्रकार से हर एक चीज़ का आधुनिकता के दौर में आना, ये एक प्रकार से, चूँकि क्या हुआ चौदहवीं से सोलहवीं शताब्दी में बहुत सारी चीज़ें हुई, बहुत सारी क्रांतियाँ हुई और बहुत सारी चीज़ें हुई, जिससे क्या हुआ कि एक प्रकार से दोबारा से सभ्यता जो है वो आगे बढ़ी और अच्छे तरीके से सारी चीज़ें होने लगी। दूसरा प्रश्न, पुनर्जागरण का प्रारंभ कहाँ से होता है? तो पुनर्जागरण का प्रारंभ इटली से होता है। पुनर्जागरण का क्या कारण था? पुनर्जागरण का सबसे बड़ा कारण था व्यापार का उदय होना। चौथा प्रश्न आपसे पूछा गया है, इटली में पुनर्जागरण का सबसे बड़ा केंद्र कहाँ था? बताएं। तो इटली में जो है फ्लोरेंस में पुनर्जागरण का सबसे बड़ा केंद्र था, इटली के फ्लोरेंस शहर में। पंडित पंथी विचार पद्धति से किस दार्शन दार्शनिक के दर्शन की प्रधानता थी? तो पंडित पंथी विचार पद्धति में अरस्तु के दर्शन की प्रधानता हुआ करती थी। अगला प्रश्न छठा नंबर क्वेश्चन आप देखेंगे, यूरोप में पुनर्जागरण का समय क्या है? यूरोप में पुनर्जागरण का समय 1200 ईस्वी से लेकर के 1600 ईस्वी तक माना जाता है। अगला क्वेश्चन सातवां नंबर, कुस्तुनतुनिया का पतन कब हुआ? तुर्कों ने कुस्तुनतुनिया पर चौदह सौ तिरपन ईस्वी में कब्जा कर लिया, जिससे कुस्तुनतुनिया के रोमन साम्राज्य का पतन हो जाता है। आठवां क्वेश्चन आप देखेंगे, ईसाई धर्म की कमजोरियों को जनता के सामने किसने रखा? तो डच लेखक थे एरास्मस, उन्होंने ईसाई धर्म की कमजोरियों को जनता के सामने रखा। ठीक है, ये सब प्रश्न बहुत ही महत्वपूर्ण है, ऑब्जेक्टिव में ये प्रश्न आपकी परीक्षा में आते हैं और लिखित वालों के लिए भी बहुत महत्वपूर्ण है। और आगे चल करके मैंने कई प्रश्न आपके लिखित लंबे लंबे प्रश्नों को रखे हैं, तो परेशान ना होइए उसके लिए। राजा राम मोहन राय ने, यानी राम मनोहर लोहिया का जो कल पेपर लगा हुआ है उसके लिए बहुत महत्वपूर्ण है।
राजा राम मोहन राय ने किस सभा मतलब किस शिक्षा का विरोध नहीं किया था? तो राजा राम मोहन राय ने पाश्चात्य शिक्षा का विरोध नहीं किया था, ठीक है, ये बात ध्यान रखेंगे। दसवां प्रश्न, भारतीय जागृति का जनक कौन माना जाता है? तो भारतीय जागृति या भारतीय पुनर्जागरण का जनक राजा राम मोहन राय को माना जाता है। वेदों के पुनरुत्थान का श्रेय किसको दिया जाता है? तो वेदों की ओर लौटो या वेदों का पुनरुत्थान का श्रेय स्वामी दयानंद सरस्वती को दिया जाता है। आर्य समाज के संस्थापक थे ये। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रामकृष्ण मिशन की रचना किसने करी थी, स्थापना किसने करी थी, कुछ भी पूछे तो रामकृष्ण मिशन की स्थापना या रचना स्वामी विवेकानंद जी ने करी थी। पुनर्जागरण काल में चित्रकला का जनक किसे माना जाता था? तो जियाटो को पुनर्जागरण काल में चित्रकला का जनक माना जाता था, ध्यान रखेंगे। चले चौदह नंबर प्रश्न है, अपनी पुस्तक यूटोपिया के माध्यम से किसने आदर्श समाज का चित्र प्रस्तुत किया? तो यूटोपिया पुस्तक पूछा जाने का मतलब है कि किसने लिखी, तो थॉमस मूर की पुस्तक है, ठीक है, समाज का चित्र प्रस्तुत किया इन्होंने अपने पुस्तक यूटोपिया में। अगला क्वेश्चन है, धर्म सुधार आंदोलन की शुरुआत कब हुई? तो धर्म सुधार आंदोलन की शुरुआत सोलहवीं शताब्दी से मानी जाती है, ठीक है, ध्यान रखेंगे, बहुत बढ़िया। आगे देखते हैं, फटाफट से आप लोग समझने का प्रयास करेंगे। परीक्षा कल आपकी लगी हुई, इसके लिए रिवीजन क्लास मैंने दिया है, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं। अगला प्रश्न है आपका सोलहवां नंबर, अमेरिका की खोज किसने की थी? तो क्रिस्टोफर कोलंबस ने अमेरिका की खोज करी थी। वास्को डिगामा ने भारत की खोज करी थी। सत्रह नंबर प्रश्न, सुधार आंदोलन कब शुरू हुआ? सुधार आंदोलन पंद्रह सौ सत्रह ईस्वी में शुरू हुआ था। अठारह नंबर प्रश्न, सुधार आंदोलन कहाँ से शुरू हुआ था? तो सुधार आंदोलन पश्चिमी यूरोप से में शुरू हुआ था। आगे देखेंगे, अगला कुछ सुनते जाइएगा सभी लोग, बहुत ध्यान से सुनिएगा, तीव्र गति से मैं आगे बढ़ूंगा। ये रिवीजन क्लास है, इससे पहले आप देखेंगे 2023 के जो मॉडल पेपर है हमारे महासंग्राम वीडियो, उनको भी आप देख लीजिएगा। आगे देखेंगे, सुधार आंदोलन के प्रणेता कौन और जनक कौन माने जाते हैं? सुधार आंदोलन जर्मनी के भिक्षु धर्मशास्त्री विश्वविद्यालय के प्राध्यापक थे, पादरी एवं चर्च सुधारक मार्टिन लूथर के विद्रोह से प्रारंभ होता है, ठीक है। तो ये जनक और प्रणेता दोनों एक प्रकार से सुधार आंदोलन के मार्टिन लूथर को माना जाता है। बीसवां नंबर प्रश्न है, सुधार आंदोलन का दूसरा नाम क्या है? सुधार आंदोलन का दूसरा नाम है बौद्ध धर्म, जो छठी शताब्दी में तत्कालीन भारतीय समाज की आवश्यकता थी। अगला क्वेश्चन है इक्कीस नंबर, सुधार आंदोलन कितने दिनों तक चला? सुधार आंदोलन सभा की जो बैठकें हैं 1545 ईस्वी से पंद्रह सौ पैंसठ ईस्वी की अवधि तक आयोजित होती रही। अगला प्रश्न है बाईस नंबर, नायक सुधार समिति की स्थापना कब हुई? तो नायक सुधार समिति की स्थापना 1919 ईस्वी में हुई। अगला प्रश्न तेईस नंबर, नायक सुधार आंदोलन का क्या कार्य था? नायक सुधार आंदोलन का कार्य था बालिका शोषण के विरुद्ध सख्त कानून बनाना। चौबीस नंबर क्वेश्चन से डोला पालकी के नेता कौन थे, बताएं सभी लोग फटाफट से। डोला पालकी के मतलब डोला पालकी आंदोलन के नेता संग्राम स्वतंत्रता संग्राम सेनानी और सामाजिक चेतना के अग्रदूत थे दयानंद, मतलब कि जयानंद भारती वो थे डोली पालकी के नेता।
आगे देखेंगे 25 नंबर क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ चुका है। सत्रहवीं शताब्दी की गौरवपूर्ण क्रांति को और किस नाम से जाना जाता है? तो सत्रहवीं शताब्दी में जो गौरवपूर्ण क्रांति हुई थी उसको रक्तहीन क्रांति भी कहा जाता है, इसको औद्योगिक क्रांति भी कहा जाता है। अगला प्रश्न, गौरवपूर्ण क्रांति या गौरवशाली क्रांति कब और किसके द्वारा चलाई गई? तो गौरवशाली क्रांति इंग्लैंड की जनता के द्वारा सोलह सौ अट्ठासी ईस्वी में चलाई गई। सत्ताईस नंबर प्रश्न, औद्योगिक क्रांति का क्या अर्थ है? हाथों के द्वारा बनाई गई वस्तुओं के स्थान पर आधुनिक मशीनों के द्वारा व्यापार स्तर पर निर्माण की प्रक्रिया जो है वही औद्योगिक क्रांति, मतलब कि जो काम हाथों से होता था अब वो काम मशीनों ने करना शुरू कर दिया, वही एक प्रकार से औद्योगिक क्रांति की पहली, पहला चरण मान सकते हैं आप। अट्ठाईस नंबर प्रश्न है, औद्योगिक क्रांति सर्वप्रथम कब और कहाँ हुई थी? औद्योगिक क्रांति की शुरुआत सर्वप्रथम ब्रिटेन से मानी जाती है। पहली औद्योगिक क्रांति जो हुई है 1760 ईस्वी से 1820 ईस्वी के बीच में हुई इंग्लैंड से। उनतीस नंबर क्वेश्चन आप देखेंगे, सर्वप्रथम भाप की शक्ति का प्रयोग किस रूप में किया गया? तो सर्वप्रथम भाप की शक्ति का प्रयोग खनन उद्योग में किया गया, ठीक है, बाद में भाप के इंजन का आविष्कार भी हुआ। अगला क्वेश्चन है, किन दो यूरोपीय विद्वानों के द्वारा औद्योगिक क्रांति शब्द का सब, सबसे पहले प्रयोग किया गया? तो फ्रांस में जॉर्जिस मिशेल के द्वारा और जर्मनी में फ्राइड्रिक एंजल्स के द्वारा जो है औद्योगिक क्रांति शब्द का प्रयोग किया गया। अगला क्वेश्चन है इकतीस नंबर क्वेश्चन आप देखेंगे, बढ़िया प्रश्न आपकी स्क्रीन पर आ चुका है, फटाफट से आप लोग वीडियो को लाइक करेंगे। प्रश्न है, फुफकारने वाला दानव से आप क्या समझते हैं? देखिए 1801 ईस्वी में रिचर्ड ट्रेविथिक ने एक इंजन का निर्माण किया था जिसे पॉफिंग टेबल मतलब पॉफिंग डेबिल कहते थे। पॉफिंग डेबिल को हिंदी में फुफकारने वाला दानव कहा जाता है, अंग्रेजी में पॉफिंग डेबिल कहते हैं। जो भाप के इंजन का निर्माण किया था 1801 में किसने? रिचर्ड ट्रेविथिक ने। बत्तीस नंबर क्वेश्चन से ब्रिटेन में सर्वप्रथम औद्योगिक क्रांति किन परिस्थितियों में शुरू हुई थी? तो कोयले और लोहे की खानों की अधिकता, कृषि क्रांति, सस्ते श्रमिक और धन की अधिकता तथा चालक मतलब कि चालक शक्ति के कारण से जो है ब्रिटेन में सबसे पहले औद्योगिक क्रांति इन्हीं परिस्थितियों में शुरू हुई। तैंतीस नंबर क्वेश्चन आप देखेंगे, वर्सली कैनाल सर्वप्रथम कहाँ और कब किसके द्वारा निर्मित की गई थी? तो इंग्लैंड में सत्रह सौ इकसठ ईस्वी में जेम्स ब्रिंडली के द्वारा वर्सली कैनाल जो एक प्रकार से विकसित की गई थी, निर्मित की गई थी। चौंतीस नंबर प्रश्न, ब्रिटेन में रेल के निर्माण या रेल के क्षेत्र में क्या आविष्कार हुआ? देखिए भाप का इंजन का आविष्कार ब्रिटेन में ही हुआ, फुफकारने वाला दानों का भी एक प्रकार से आविष्कार ब्रिटेन में ही हुआ। इसके अलावा इस चल मतलब कि इस चलर नामक इंजन जो है ये भी ब्रिटेन में ही बना। ये सब रेल में एक प्रकार से इनोवेशन हुआ। पैंतीस नंबर क्वेश्चन आप देखेंगे, ब्रिटेन में आवागमन के लिए किन साधनों का आविष्कार हुआ बताएं। तो ब्रिटेन में आवागमन के लिए सड़कों, नहरों, रेल इंजन, स्टीम शिप और मोटर कार आदि का आविष्कार हुआ। छत्तीस नंबर क्वेश्चन है, औद्योगिक क्रांति का क्या असर पड़ा? औद्योगिक क्रांति के द्वारा क्या हुआ? आर्थिक वर्ग की स्थापना हुई।
सैंतीस नंबर क्वेश्चन आप देखेंगे, अमेरिका में ब्रिटिश औपनिवेशिक साम्राज्य की नींव किसके शासनकाल में रखी गई? तो अमेरिका में ब्रिटिश औपनिवेशिक साम्राज्य की नींव जेम्स प्रथम के शासनकाल में रखी गई। ओके, आगे देखेंगे अड़तीस नंबर क्वेश्चन है, अमेरिका के मूल निवासियों को क्या कहा जाता है? अमेरिका के मूल निवासियों को रेड इंडियन कहा जाता है। अगला प्रश्न है उनतालीस नंबर, पेरिस की संधि के अनुसार अमेरिका का स्वतंत्रता संग्राम कब समाप्त हुआ? तो अमेरिका का स्वतंत्रता संग्राम पेरिस की संधि के परिणाम स्वरूप सत्रह सौ तिरासी ईस्वी में समाप्त हुआ। नेक्स्ट क्वेश्चन आप देखेंगे चालीस नंबर, अमेरिका के स्वाधीनता संग्राम के महानायक कौन थे? तो अमेरिका के स्वतंत्रता संग्राम के महानायक थे जॉर्ज वाशिंगटन, जो बाद में अमेरिका के राष्ट्रपति भी बनते हैं। इकतालीस नंबर क्वेश्चन आप देखेंगे, किस घटना को अमेरिका स्वतंत्रता संग्राम तत्कालिक कारणों में गिना जाता है? तो बोस्टन टी पार्टी जो हुई थी अमेरिका स्वतंत्रता संग्राम के तत्कालिक कारणों के लिए जानी जाती है। बयालीस नंबर प्रश्न है, बोस्टन चाय पार्टी के नायक कौन थे? तो बोस्टन चाय पार्टी के नायक थे सैमुअल एडम्स। आगे देखेंगे अगला प्रश्न तिरालीस नंबर, अमेरिकी आज़ादी के दौरान अमेरिकियों का क्या नारा था? तो अमेरिकी आज़ादी के दौरान अमेरिकियों का नारा था प्रतिनिधित्व नहीं तो कर नहीं। चौवालीस नंबर क्वेश्चन आप देखेंगे, फ्रांस की राज्य क्रांति के क्या कारण थे? तो फ्रांस की राज्य की क्रांति का कारण अप्रिय घटनाएँ, सामाजिक अव्यवस्था और अस्वस्थित मतलब कि अव्यवस्थित दूषित गतियाँ, ये तीनों रही और भी कई कारण इसमें शामिल रहे। आगे देखते हैं पैंतालीस नंबर क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ चुका है। बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, वीडियो को लाइक करें, चैनल पर अगर नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। प्रश्न है, फ्रांस की क्रांति के आर्थिक कारण क्या थे? तो लुई चतुर्दश या चतुर लुई जो चौदहवें थे उसके समय में दीर्घकालीन युद्ध, आर्थिक नीति, दयनीय निर्धनता आदि आर्थिक कारण थे। छियालीस नंबर प्रश्न है, अमेरिका की क्रांति का प्रभाव फ्रांस की क्रांति पर कैसे पड़ा? तो अमेरिका की क्रांति का फ्रांस की क्रांति पर अच्छा प्रभाव पड़ा। अगला क्वेश्चन सैंतालीस नंबर, क्या फ्रांस की क्रांति अनिवार्य थी? हाँ, फ्रांस की क्रांति अनिवार्य थी और उस समय की सामाजिक आर्थिक दुर्दशा को देख करके जरूरी था कि ये क्रांति हो। अड़तालीस नंबर क्वेश्चन आप देखेंगे, फ्रांस की क्रांति का विश्व पर क्या प्रभाव पड़ा? फ्रांस की क्रांति ने विश्व में स्वतंत्रता, समानता और बंधुत्व को बनाया, चूंकि फ्रांस की क्रांति में ही विश्व बंधु मतलब कि स्वतंत्रता, समानता और बंधुत्व के नारे लगाए गए पहली बार। उनचास नंबर क्वेश्चन आप देखेंगे, फ्रांस की क्रांति में दार्शनिकों का उत्तरदायित्व क्या था? तो जनसाधारण को सुदृढ़ करना, फ्रांस को मृत्यु जैसे गहरी नींद से जगाना, ये एक प्रकार से दार्शनिकों का उत्तरदायित्व यही रहा। पचास नंबर क्वेश्चन से लुई चौदहवें के शासनकाल में फ्रांस की शासन व्यवस्था कैसी थी? तो फ्रांस में लुई चौदहवें के शासनकाल में निरंकुश राजतंत्र अपने गौरव और शक्ति की पराकाष्ठा पर था। ठीक है, ये बात आप ध्यान रखेंगे। आगे देखेंगे अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ चुका है, इक्यावन नंबर देखेंगे प्रश्न।
इक्यावन नंबर क्वेश्चन है, फ्रांस की क्रांति कब हुई? तो सत्रह सौ नवासी में फ्रांस की क्रांति हुई थी। बावन नंबर क्वेश्चन देखेंगे, लुई चौदहवें का उत्तराधिकारी कौन था? लुई चौदहवें का उत्तराधिकारी लुई पंद्रहवां था और लुई पंद्रहवें का उत्तराधिकारी लुई सोलहवां। अगला क्वेश्चन है तिरपन नंबर, फ्रांस की क्रांति के समय फ्रांस में कैसी व्यवस्था थी? तो सामंती व्यवस्था थी, सामंतवादी, ठीक है। अगला क्वेश्चन है चौवन नंबर, वर्साय के शीश महल का निर्माण किसने करवाया था? तो वर्साय एक शहर है, वहाँ के शीश महल का निर्माण करवाया था लुई चौदहवें ने। पचपन नंबर प्रश्न, नेपोलियन का जन्म कब हुआ था? नेपोलियन बोनापार्ट का जन्म पंद्रह अगस्त सत्रह सौ उनहत्तर ईस्वी में हुआ था, उनहत्तर ईस्वी में। फ्रांस की क्रांति में किन दार्शनिकों के विचार मतलब किन दार्शनिकों के विचारों का योगदान ज़्यादा रहा? तो फ्रांस की क्रांति में वाल्टेयर, दीदरो, मांटेस्क्यू और रूसो के विचारों का बड़ा योगदान रहा है, ठीक है, ध्यान रखेंगे इस बात को। आगे देखेंगे सत्तावन नंबर क्वेश्चन है, अमेरिका की क्रांति कब हुई थी? अमेरिका की क्रांति चार जुलाई सत्रह सौ छिहत्तर ईस्वी को की गई थी। बोस्टन हत्याकांड कब हुआ था? बोस्टन टी पार्टी या बोस्टन हत्याकांड पाँच मार्च सत्रह सौ सत्तर को हुआ था। अगला क्वेश्चन है उनसठ नंबर, बोस्टन हत्याकांड का क्या कारण था? बोस्टन निवासियों से झड़प होने पर ब्रिटिश सैनिकों ने गोली चला दी, जिसमें पाँच बोस्टन वासियों की मृत्यु हो गई। इसे ही बोस्टन हत्याकांड के नाम से जाना जाता है, ये बात आप ध्यान रखेंगे। आगे देखेंगे अगला क्वेश्चन है साठ नंबर, मुद्रांक अधिनियम कब पास हुआ था? तो मुद्रांक अधिनियम सत्रह सौ पैंसठ में पास हुआ था। इकसठ नंबर क्वेश्चन है, आयात कब कब पास हुआ बताएँ। आयात कब कब पास हुआ था? सत्रह सौ उनहत्तर में पास हुआ था आयात कर। अगला क्वेश्चन है, अमेरिका के क्रांतिकारियों का प्रमुख नारा क्या था? तो अमेरिका के क्रांतिकारियों का प्रमुख नारा था बिना प्रतिनिधित्व के कोई कर नहीं दिया जाएगा, ठीक है, बिना प्रतिनिधित्व के कोई कर नहीं दिया जाएगा, ये नारा था अमेरिका क्रांतिकारियों का। तिरसठ नंबर क्वेश्चन आप देखेंगे, संयुक्त राज्य अमेरिका का प्रथम राष्ट्रपति कौन था? तो संयुक्त राज्य अमेरिका के प्रथम राष्ट्रपति थे जॉर्ज वाशिंगटन। चौंसठ नंबर क्वेश्चन है, अमेरिका की क्रांति का प्रमुख परिणाम क्या हुआ? तो अमेरिका की क्रांति का प्रमुख परिणाम ये हुआ कि संयुक्त राज्य अमेरिका का निर्माण हुआ, ठीक है। अगला प्रश्न है, अमेरिका की क्रांति कब समाप्त हुई? तो अमेरिका की क्रांति सत्रह सौ तिरासी ईस्वी तक चली, यानी उस, उसके बाद समाप्त हो गई। संयुक्त राज्य अमेरिका के संविधान का निर्माण कब हुआ? सत्रह सौ नवासी ईस्वी में संयुक्त मतलब स्वतंत्र संयुक्त राज्य अमेरिका के संविधान का निर्माण किया गया। सड़सठ नंबर क्वेश्चन है, प्रथम महाद्वीपीय कांग्रेस कब और कहाँ हुआ? तो पाँच सितंबर सत्रह सौ चौहत्तर ईस्वी में फिलाडेल्फिया में प्रथम महाद्वीपीय कांग्रेस जो है आयोजित किया गया। अड़सठ नंबर क्वेश्चन है, अमेरिका स्वतंत्रता घोषणा पत्र कब और किसके नेतृत्व में तैयार किया गया? तो अमेरिका घोषणा पत्र जो है चार जुलाई सत्रह सौ छिहत्तर ईस्वी को थॉमस जेफरसन और बेंजामिन फ्रैंकलिन के नेतृत्व में जो है घोषणा किया गया। उनहत्तर नंबर क्वेश्चन आप देखेंगे, जॉर्ज वाशिंगटन ने सारटोसा पर विजय किस तिथि को प्राप्त की थी? तो जॉर्ज वाशिंगटन ने सारटोसा, सारटोगा विजय जो प्राप्त करी थी सात अक्टूबर सत्रह सौ सतहत्तर को प्राप्त करी थी। सत्तर नंबर क्वेश्चन से अमेरिकी क्रांति की अंतिम लड़ाई कहाँ हुई थी? तो अमेरिकी क्रांति की अंतिम लड़ाई जो लड़ी गई थी वो वर्जीनिया में परका टाउन में लड़ी गई थी, ये बात आप ध्यान रखेंगे। इकहत्तर नंबर क्वेश्चन से स्टेटस जर्नल कहाँ की पार्लियामेंट थी? स्टेटस जर्नल कहाँ की पार्लियामेंट थी? फ्रांस की।
बहत्तर नंबर क्वेश्चन है, स्टेटस जनरल का अधिवेशन कब और कहाँ बुलाया गया था? तो पाँच मई सत्रह सौ नवासी को पेरिस में, पेरिस फ्रांस की राजधानी है, वहाँ पर बुलाया गया था। अगला क्वेश्चन है तिहत्तर नंबर, सामान्य जनता के प्रतिनिधियों ने कहाँ और किसकी अध्यक्षता में शपथ ली थी? तो संसद भवन के पास के टेनिस कोर्ट में बेली की अध्यक्षता में सामान्य जनता के प्रतिनिधियों ने शपथ ली थी। आगे देखेंगे बास्तील का पतन कब हुआ था? बास्तील का पतन चौदह जुलाई सत्रह सौ नवासी ईस्वी को हुआ था। पचहत्तर नंबर प्रश्न, लुई चौदहवां का वध कब किया गया? इक्कीस जनवरी सत्रह सौ तिरानबे को लुई चौदहवां का वध किया गया। आगे देखेंगे छिहत्तर नंबर, फ्रांस में गणतंत्र कब घोषित किया गया? तो बाईस सितंबर सत्रह सौ नवासी को फ्रांस को मतलब कि गणतंत्र घोषित किया गया। सतहत्तर नंबर क्वेश्चन आप देखेंगे, फ्रांस की डायरेक्टरी व्यवस्था क्या थी? तो फ्रांस में पाँच सदस्यीय समिति संचा, शासन संचालन के लिए नियुक्त की गई थी। इसी व्यवस्था को डायरेक्टरी मतलब कि डायरेक्टरी व्यवस्था के नाम से जाना जाता है। अठहत्तर नंबर क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ चुका है। डायरेक्टरी का तख्ता तख्ता कब और किसने और क्यों पलटा? दस नवंबर सत्रह सौ निन्यानवे ईस्वी को नेपोलियन बोना नेपोलियन बोनापार्ट के कुशासन समाप्ति के निमित्त पलटा गया था डायरेक्टरी का तख्ता। सेवेंटी नाइन नंबर प्रश्न फ्रांसीसी क्रांति राज क्रांति का प्रारंभ हुई तो सत्रह सौ नवासी ईस्वी में प्रारंभ हुई थी फ्रांस की क्रांति। आगे देखेंगे अस्सी नंबर क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ चुका है। फटाफट से आप लोग देखने का प्रयास करेंगे, बहुत ही महत्वपूर्ण है। और इसके अलावा एक चीज़ और आप ध्यान रखेंगे, आप सभी लोग अगर को करिकुलर परीक्षाओं की तैयारी कर रहे हैं, हालाँकि को करिकुलर परीक्षाओं की तैयारी के लिए बहुत ही बेस्ट चैनल आपके लिए बना दिया गया है और चैनल का नाम है को करिकुलर मास्टर, तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। यहाँ पर आपको को करिकुलर परीक्षाओं की, यानी कि आप फोर्थ सेमेस्टर में तो फिजिकल एजुकेशन एंड योगा का जो आपका पेपर दस तारीख को ग्यारह तारीख को लगा हुआ है, उन सभी के लिए बॉयज़ गर्ल्स सभी के लिए B A B S C B com और कई विश्वविद्यालय, जो भी विश्वविद्यालय में आप पढ़ते हैं सभी के लिए जो फिजिकल एजुकेशन एंड योगा का एक प्रकार से मॉडल पेपर है, महासंग्राम वीडियो है और क्वेश्चन पेपर विभिन्न विश्वविद्यालय का है, वो सब सॉल्व करवा दिया गया है को करिकुलर मास्टर चैनल पर। लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं दे दूंगा और आप सर्च करके भी देख पाएंगे, ठीक है। चले अस्सी नंबर प्रश्न है, वह कौन सा वारंट था जो फ्रांसीसी राजा के द्वारा जनता पर क्रांति के पूर्व जारी किया गया था? तो लेटर्स दकासे वारंट था। इक्यासी नंबर क्वेश्चन से सत्रह सौ नवासी ईस्वी की फ्रांसीसी क्रांति के समय वहाँ का शासक कौन था? तो लुई चौदहवां वहाँ का शासक था। बयासी नंबर क्वेश्चन से किन दार्शनिकों ने फ्रांस में क्रांति के बीज बोए थे? तो मॉन्टेस्क्यू, वाल्टेयर, रूसो, दिद्रो और केने ने, इन सभी लोगों ने फ्रांस में क्रांति के बीज बोए थे। अगला क्वेश्चन आप देखेंगे तिरासी नंबर, नेपोलियन बोनापार्ट का उदय कब हुआ था? नेपोलियन बोनापार्ट का उदय अठारह सौ निन्यानवे में हुआ था। अट्ठाईस चौरासी नंबर प्रश्न, नेपोलियन बोनापार्ट फ्रांस का काउंसल कब बना? तो नेपोलियन बोनापार्ट जो है सत्रह सौ निन्यानवे ईस्वी में फ्रांस का काउंसल बना था। फ्रांस में काउंसल को कितने वर्षों के लिए चुना जाता था? पचासी नंबर, तो पाँच वर्षों के लिए चुना जाता था फ्रांस में काउंसल को। छियासी नंबर प्रश्न, नेपोलियन और इंग्लैंड की संधि का क्या नाम था? तो नेपोलियन और इंग्लैंड के बीच में जो संधि हुई थी उसको आमीन की संधि कहा जाता है।
सतासी नंबर क्वेश्चन आप देखेंगे, नेपोलियन ने सन 1801 ईस्वी में किससे संधि करी थी? नेपोलियन ने 1801 ईस्वी में लुनेविल से संधि करी थी। अठासी नंबर क्वेश्चन है ट्यूबनेट के सदस्यों की कितनी संख्या रखी गई थी? तो ट्यूबनेट के में सौ सदस्य होते थे, ये बात आप ध्यान रखेंगे। और नवासी नंबर क्वेश्चन से नेपोलियन का जन्म कब और कहाँ पर हुआ था? नेपोलियन बोनापार्ट का जन्म हुआ था कोर्सिका द्वीप के आपाचियो नामक नगर में अगस्त सत्रह सौ उनहत्तर ईस्वी को एक निर्धन वकील के घर में इस, इनका जन्म हुआ था। नब्बे नंबर क्वेश्चन से फ्रांसीसी कानून की आधारशिला क्या है? फ्रांसीसी कानून की आधारशिला 1804 ईस्वी में नेपोलियन के द्वारा निर्माण कराई गई विधि संहिता है, ये बात आप ध्यान रखेंगे। अगला प्रश्न इक्यानबे नंबर क्वेश्चन आप देखेंगे, नेपोलियन का किस किस राज्य के साथ युद्ध हुआ था? तो नेपोलियन ऑस्ट्रिया के साथ भी लड़ा था, मिस्र से भी युद्ध हुआ था इसका, सीरिया से भी, आर्कोला से और पिरामिड के साथ, इन सभी के साथ नेपोलियन का युद्ध हुआ था। नेपोलियन किस तरह का राजा था? नेपोलियन गौरवशाली, प्रतापी और शक्तिशाली राजा था। अगला क्वेश्चन से तिरानबे, आर्थिक उत्पादन, वृद्धि और गतिशीलता अवरुद्ध होने पर नेपोलियन ने क्या सुधार किए थे? तो आर्थिक उत्पादन, वृद्धि और गतिशीलता को पुनः सुचारू रूप से चलाने के लिए नेपोलियन ने कर पद्धति में सुधार किया था, ये बात आप ध्यान रखेंगे। आगे देखेंगे चौरानबे नंबर प्रश्न है, नेपोलियन के समय में फ्रांस कितने प्रांतों में बटा हुआ था? तो नेपोलियन के समय फ्रांस जो था 102 प्रांतों में बटा हुआ था। अगला प्रश्न पंचानबे नंबर, नेपोलियन ने किस प्रकार के धार्मिक सुधार किए थे? नेपोलियन ने धार्मिक सुधार के लिए धार्मिक सहनशीलता और स्वतंत्रता की नीति को अपनाया था, ठीक है, और रोम के पोप से 1801 से 1802 ईस्वी में समझौता भी कर लिया था। छियानबे नंबर प्रश्न, नेपोलियन के द्वारा फ्रांस के लिए तैयार की गई विधि संहिता को अन्य किस नाम से जाना जाता है? तो उसको नेपोलियन कोड के नाम से भी जानते हैं, ये बात आप ध्यान रखेंगे। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ चुका है, फटाफट से आप लोग देखने का प्रयास करेंगे, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। चलें, प्रश्न आपकी स्क्रीन पर आ चुका सत्तानबे, नेपोलियन के साम्राज्य में कौन से आ, कौन कौन से राज्य आते हैं? तो हॉलैंड, स्पेन, राइन का राज्य संघ और वारसा, स्विट्जरलैंड, ये सब नेपोलियन के साम्राज्य में शामिल थे। अट्ठानबे नंबर क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ चुका है, आधुनिक युग का सबसे महान व्यक्ति कौन था? नेपोलियन बोनापार्ट आधुनिक युग का सबसे महान व्यक्ति माना जाता था। अगला क्वेश्चन है, नेपोलियन ने किस तंत्र का विरोध किया था? नेपोलियन ने लोकतंत्र का विरोध किया था। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ चुका है, हंड्रेड नंबर क्वेश्चन है, नेपोलियन के समय में राजनीति का केंद्र क्या था? नेपोलियन के समय में नेपोलियन की राजधानी पेरिस राजनीति का केंद्र हुआ करता था उस समय। 101 नंबर क्वेश्चन आप देखेंगे, नेपोलियन बोनापार्ट के जीवन की दृष्टि मतलब जीवन की टिप्पणी किस विद्वान ने लिखी है? नेपोलियन बोनापार्ट के जीवन की टिप्पणी जॉर्ज डब्ल्यू साउथगेट ने लिखा है। नेपोलियन के प्रमुख मित्रों के नाम बताएं तो जिसमें नेपोलियन के मित्रों में लैने, जोर्नो, ठीक है, मार्मो, क्यूरा, इन सभी लोग नेपोलियन के खासे मित्र थे, अच्छे मित्र थे।
103 नंबर प्रश्न, नेपोलियन का जन्म कब और कहाँ पर हुआ था? 15 अगस्त सत्रह सौ उनहत्तर ईस्वी में अजाकियो नगर में इनका जन्म हुआ था। ऑस्ट्रिया की राजधानी का क्या नाम था? ऑस्ट्रिया की राजधानी का नाम था वियना। नेपोलियन का समकालीन ऑस्ट्रिया का सम्राट कौन था? नेपोलियन का समकालीन ऑस्ट्रिया का सम्राट था सम्राट फ्रांसिस द्वितीय। ठीक है, 106 नंबर क्वेश्चन आप देखेंगे, नेपोलियन का किस भारतीय राजा से पत्राचार हो रहा था? नेपोलियन से पत्राचार हो रहा था किसका? टीपू सुल्तान का। ठीक है, टीपू टीपू सुल्तान भारत में था, दक्षिण भारत में। ठीक है, अंग्रेजों के विरुद्ध एक प्रकार से मदद मांगने के लिए आप, ठीक है, वो कर रहा था, पत्र वगैरह लिखा। आगे देखेंगे 107 नंबर क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ चुका है। नेपोलियन का समकालीन रूस का शासक कौन था? नेपोलियन का समकालीन रूस का शासक था जार। अगला क्वेश्चन, नेपोलियन का समकालीन प्रसा का शासक कौन था? तो फ्रेडरिक विलियम तृतीय था प्रसा का शासक। 109 नंबर क्वेश्चन आप देखेंगे, कॉन्सुलेट शासन आरंभ कब हुआ था? इसमें नेपोलियन की क्या भागीदारी थी? तो डायरेक्टरी शासन के अंत के उपरांत नेपोलियन प्रथम कॉन्सुलेट जीवन भर के लिए निर्वाचित हो गया था। अगला क्वेश्चन आप देखेंगे, प्रश्न है 110 नंबर, नेपोलियन का राज्याभिषेक कब और किसकी उपस्थिति में हुआ था? तो 2 दिसंबर को हुआ था 1814, मतलब 1804 ईस्वी में पोप की उपस्थिति में नेपोलियन का राज्याभिषेक हुआ था। टिलसिट की संधि कब और किसके मध्य में हुई थी? तो 25 जून को हुई थी 1806 ईस्वी में। नेपोलियन जो कि फ्रांस के शासक थे और प्रसा के मध्य में टिलसिट की संधि हुई थी। तो नेपोलियन फ्रांस और प्रसा की मतलब कि नेपोलियन और प्रसा के बीच में या फ्रांस और प्रसा के बीच में 25 जून 1806 को टिलसिट की संधि हुई थी। 112 नंबर प्रश्न है, राइन संघ का संरक्षक कौन था? तो राइन संघ के संरक्षक थे नेपोलियन तृतीय। 103 नंबर प्रश्न है, महाद्वीपीय व्यवस्था कब और किसके किसने लागू की करने की योजना बनाई थी? नेपोलियन तृतीय ने महाद्वीपीय व्यवस्था को लागू करने की योजना बनाई थी। अगला क्वेश्चन है 114 नंबर, नेपोलियन को कब गद्दी छोड़नी पड़ी और क्यों? तो 30 मार्च 1814 ईस्वी को रूस, ऑस्ट्रिया और प्रसा की संयुक्त सैन्य अभियान के परिणाम स्वरूप नेपोलियन को गद्दी छोड़नी पड़ी थी। अगला क्वेश्चन है 115 नंबर, वाटरलू के युद्ध में किसे निर्णायक पराजय प्राप्त हुई थी? नेपोलियन तृतीय को वाटरलू के युद्ध में 18 जून 1815 ईस्वी को निर्णायक पराजय प्राप्त हुई थी। 116 नंबर क्वेश्चन आप देखेंगे, नेपोलियन का अंत कब और कैसे हुआ या कहाँ पर हुआ? नेपोलियन का अंत 5 मई को हुआ था 1821 में सेंट हेलेना द्वीप पर। अगला प्रश्न 17 नंबर देखेंगे, 117 नंबर, जर्मनी के एकीकरण के मुख्य बाधाएं कौन कौन सी? जर्मनी के एकीकरण में जो मुख्य बाधाएं थीं, पहली बाधा थी नेपोलियन के विरुद्ध हुए युद्ध, मतलब नेपोलियन के विरुद्ध हुए युद्ध से जर्मनी के सैनिकों व नागरिकों की शारीरिक मानसिक थकान। दूसरी बात ये थी कि राजनीतिक दलों में मतभेद था। तीसरी ये थी कि प्रतिक्रियावादी शासन था। चौथा, जर्मनी की पिछड़ी राजनीतिक व्यवस्था और जर्मनी के राज्यों में स्पर्धा, ऑस्ट्रिया और प्रसा का द्वेष, ये सब जर्मनी के एकीकरण में बाधा उत्पन्न हो रहे थे इन्हीं सभी कारणों से। 18 नंबर क्वेश्चन आप देखेंगे, 118, बिस्मार्क जर्मनी का प्रधानमंत्री कब बना? अठारह सौ बासठ में बना था। अगला क्वेश्चन है 119 नंबर, जर्मनी में बौद्धिक आंदोलन उत्पन्न करने वाले महापुरुषों के नाम बताइए। तो गेटे, सिलर, हीगल, फिक्टे, ये सभी की रचनाओं से जर्मनी में एक बौद्धिक एकीकरण शुरू होता है।
120 नंबर क्वेश्चन देखेंगे, जोलवरिन के विषय में आप क्या जानते हैं? अठारह ईस्वी में 18 जर्मनी राज्यों को मिला करके सोलवारिन नाम का एक आर्थिक संघ निर्माण किया गया था, जिसका नेतृत्व कौन कर रहा था? प्रसा कर रही थी। यह एक चुंगी संघ था, इसके सदस्यों ने निर्णय लिया था कि एक दूसरे के माल पर चुंगी नहीं लेंगे, यानी कर नहीं लिया जाएगा। 121 नंबर क्वेश्चन है, कैबूर की मृत्यु कब हुई थी? अठारह में जून महीने में। अगला क्वेश्चन है, विक्टर इमेनुअल को वेनेसिया कैसे प्राप्त हुआ था? तो अठारह ईस्वी में विक्टर इमेनुअल ने प्रसा और ऑस्ट्रिया के बीच में युद्ध में प्रसा का साथ दिया था। ऑस्ट्रिया, ऑस्ट्रेलिया के पराजित होने पर संधि हुई थी, उसके द्वारा प्रसा ने विक्टर इमेनुअल को ऑस्ट्रिया से वेनेसिया दिलवा दिया था। ऑस्ट्रिया, ऑस्ट्रेलिया नहीं, ऑस्ट्रिया कर लेंगे यहाँ पर, ठीक है, ऑस्ट्रिया, ठीक है। अगला प्रश्न 123 नंबर, रोम पर इटली के पूर्वजों का अधिकार कब हुआ? तो 20 सितंबर 1870 को रोम पर इटली के पूर्वजों का आविष्कार मतलब क्या हुआ, अधिकार हुआ। 124 नंबर क्वेश्चन आप देखेंगे, किसने कहा था कि हम रोम आ पहुँचे हैं और यहीं रहेंगे? तो 2 जून 1871 को विक्टर इमैनुअल एक भव्य जुलूस के साथ रोम में प्रवेश करता है, फर्मे की घोषणा करता है और बोलता है कि हम रोम आ पहुँचे हैं और यहीं रहेंगे। 125 नंबर क्वेश्चन है कि अठारह सौ इकसठ ईस्वी में इटली के प्रथम संसद का अधिवेशन कहाँ हुआ था? तो तूरीन में हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन है 126 नंबर, इटली का राजनीतिक एकीकरण कब पूर्ण हुआ? बिस्मार्क के द्वारा फ्रांस और प्रसिया मतलब फ्रांस और ऑस्ट्रिया को हराने के बाद अठारह सौ इकहत्तर में इटली का राजनीतिक एकीकरण पूर्ण हुआ था। आगे देखेंगे अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ चुका है, 127 नंबर क्वेश्चन देखेंगे। 1815 ईस्वी के वियना कांग्रेस के अनुसार जर्मनी की कितने रियासतों का एक प्रकार से संधि की, कितनी रियासतों का संधि हुआ? तो 1815 ईस्वी में वियना कांग्रेस के निर्णयों के अनुसार उनतालीस रियासतों के एक संघ की स्थापना की गई, ये बात आप ध्यान रखेंगे। अगला क्वेश्चन है 128 नंबर, गैरीबाल्डी ने अमेरिका में कमाए धन का क्या किया था? तो गैरीबाल्डी ने अमेरिका में छः वर्ष के प्रवास के दौरान कमाए गए धन से सार्डिनिया के पास कैपरा नामक टापू खरीद कर वहीं रहने लगा था। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ चुका है एक सौ उनतीस नंबर, गैरीबाल्डी ने अपनी संपूर्ण जीती भूमि का क्या किया था? तो 1860 ईस्वी में गैरीबाल्डी ने सिसिली को स्वतंत्र करवाया और नेपल्स पर अधिकार स्थापित कर लिया, किंतु कैवूर की नीतियों से असंतुष्ट होकर के संपूर्ण जीती भूमि विक्टर इमैनुअल को देकर के कैप्रीरा आकर के कृषि कार्य करने लगा था। 130 नंबर क्वेश्चन से कैबूर का जन्म कब और कहाँ पर हुआ था? तो कैबूर का जन्म जो हुआ था ये कहाँ पर हुआ था? काउंट कैबूर इसका पूरा नाम है, इसका जन्म हुआ था 1810 ईस्वी में, कहाँ पर? सार्डिगानिया के कुलीन घराने में इसका जन्म हुआ था। 131 नंबर क्वेश्चन है, विक्टर इमैनुअल का अठारह सौ बावन ईस्वी में प्रधानमंत्री कौन था? तो अठारह सौ बावन ईस्वी में इमैनुअल विक्टर के कैबूर को अपना प्रधानमंत्री बनाया था।
132 नंबर क्वेश्चन आप देखेंगे, कैबूर इटली के एकीकरण के लिए किन दो बातों को अनिवार्य मानता था? तो कैबूर जो था इटली के एकीकरण के लिए दो अनिवार्य बातें मानता था, वो थी पहली थी समूचा इटली विक्टर इमैनुअल का नेतृत्व स्वीकार कर ले और दूसरा ऑस्ट्रेलिया पर इटली का अधिकार समाप्त कर दिया जाए। ये दो एक प्रकार से बातें अनिवार्य मानता था इटली कैबूर के एकीकरण के, मतलब कि जो है कैबूर इटली के एकीकरण के लिए। आगे देखेंगे अगला प्रश्न है 133 नंबर प्रश्न है, कैबूर इटली के एकीकरण के लिए किससे सहायता लेना चाहता था? तो कैबूर इटली के एकीकरण के लिए फ्रांस से सहायता लेना, लेने के पक्षधर में मतलब कि पक्षधर था। मेजनी का समय क्या था? 1850 से अठारह सौ बहत्तर मेजनी का समय काल है। संघवादी दल का नेता कौन था? तो रोमन कैथोलिक पादरी थे जियोवर्ती, वो एक प्रकार से वही संघवादी दल के नेता थे। अगला क्वेश्चन है 136 नंबर, संवैधानिक राजतंत्रवादी दल किन लोगों का दल था? संवैधानिक राजतंत्रवादी दल उन लोगों का दल था जो पीटमॉन्ट सार्डिनिया के राजा को पूरी इटली का राजा बना करके संवैधानिक राजतंत्र कायम करना चाहते थे। ठीक है, अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर आ चुका है एक सौ सैंतीस नंबर, संवैधानिक राजतंत्र दल का समर्थन किसने प्राप्त मतलब किसे प्राप्त हुआ था? तो, तो संवैधानिक राजतंत्र दल का समर्थन कैबूर को प्राप्त हुआ था। वह इटली के एकीकरण में सबसे शक्तिशाली व्यक्ति था। एक सौ अड़तीस नंबर क्वेश्चन से युवा इटली यानी यंग इटली का प्रत्येक सदस्य क्या शपथ लेना लेना था? बताएँ, युवा इटली का प्रत्येक सदस्य को क्या शपथ लेना पड़ता था? तो शपथ ये थी कि मैं स्वतंत्र और गणतंत्रवादी इटली की स्थापना के लिए पूर्ण रूप से अपना सर्वस्व बलिदान कर दूंगा। ये युवा इटली या यंग इटली की अगर सदस्यता आपको लेनी है तो उसमें सदस्यता लेने के बाद में आपको ये शपथ लेनी पड़ती थी। मेजनी जो था यंग इटली का एक प्रकार से संस्थापक माना जाता है, गैरीबाल्डी ये सब मिलकर के। देखिए युवा इटली या यंग इटली का नारा क्या था? युवा इटली का नारा था परमेश्वर, जनता और इटली। युवा इटली, ये सब नारे थे, परमेश्वर, जनता और इटली, युवा इटली। गैरीबाल्डी का जन्म कब और कहाँ पर हुआ था? गैरीबाल्डी का जन्म अठारह सौ सात ईस्वी में हुआ था इटली के नीस शहर में। गैरीबाल्डी के साथी क्या पहनते थे? तो गैरीबाल्डी के साथी जो थे वो लाल कमीजें पहनते थे, लाल कमीज, इसीलिए इनके दल को लाल कुर्ती दल भी कहा जाता था, रेड शर्ट। ठीक है, अगला क्वेश्चन एक सौ बहत्तर नंबर क्वेश्चन है, प्रथम विश्व युद्ध कब से कब तक लड़ा गया था? तो प्रथम विश्व युद्ध जो लड़ा गया था 1914 से 1918 ईस्वी तक चला था, चार वर्षों तक युद्ध होता रहा। अगला क्वेश्चन है एक सौ तिरालीस नंबर, प्रथम विश्व युद्ध में कौन कौन से देश शामिल थे? देखिए प्रथम विश्व युद्ध में इटली शामिल था, जर्मनी शामिल था, ऑस्ट्रेलिया शामिल था, फ्रांस था, रूस था, आयरलैंड था, ये सब देश शामिल थे। अगला प्रश्न एक सौ चौवालीस नंबर, प्रथम विश्व युद्ध का तत्कालीन कारण क्या था? तो ऑस्ट्रिया के उत्तराधिकारी आर्किड्यूक फार्डिने मतलब कि फार्डिनेंड की सर्बिया के द्वारा सर्बिया के, के द्वारा गोली मार करके हत्या कर दी जाती है। यहीं से प्रथम विश्व युद्ध जो है शुरू हो जाता है। 145 नंबर प्रश्न है, प्रथम विश्व युद्ध के दौरान किस राष्ट्र की नौसेना विश्व में सर्वश्रेष्ठ थी? तो फ्रांस मतलब प्रथम विश्व युद्ध में इंग्लैंड की नौसेना जो थी विश्व में सर्वश्रेष्ठ हुआ करती थी। अगला प्रश्न 146 नंबर, 10 नवंबर दस नवंबर 1918 को, दस नवंबर 1918 की तिथि प्रथम विश्व युद्ध के दौरान क्यों प्रसिद्ध हुई? बताएँ। तो 10 नवंबर 1918 की तिथि प्रथम विश्व युद्ध के दौरान क्यों प्रसिद्ध हुई थी? 10 नवंबर 1918 को बर्लिन में एक आंतरिक सरकार का गठन हुआ था और युद्ध विराम संधि पर हस्ताक्षर किया गया था, इसीलिए, ठीक है, प्रसिद्ध है। अगला प्रश्न एक सौ तैंतालीस नंबर, प्रथम विश्व युद्ध में संसार के लगभग कितने देशों ने भाग लिया था? लगभग तीस देशों ने भाग लिया था प्रत्यक्ष और अप्रत्यक्ष रूप से। एक सौ उनतालीस नंबर प्रश्न है, प्रथम विश्व युद्ध के लिए अच्छा भारत ने भाग भी लिया था मित्र राष्ट्रों की तरफ से, चूँकि इंग्लैंड जो था भारत पर कब्जा कर रखा था, तो इंग्लैंड चूँकि जहाँ पर रहेगा वहीं पर भारत भी रहेगा, ठीक है, चूँकि भारत इंग्लैंड के कब्जे में ही था। तो प्रथम विश्व युद्ध के लिए क्या घातक सिद्ध हुआ? प्रथम विश्व युद्ध के लिए राजतंत्र जो था वो घातक सिद्ध हुआ। आगे देखेंगे अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर आ चुका है, एक सौ उनचास नंबर, बाल्कन युद्ध के पश्चात किस संधि के द्वारा पूर्वी समस्या का उचित समाधान किया गया? तो बुडापेस्ट संधि के द्वारा पूर्वी समस्या का उचित समाधान किया गया था। किस संधि के द्वारा? बुडापेस्ट संधि के द्वारा। 150 नंबर क्वेश्चन से बुडा मतलब पेरिस शांति सम्मेलन के समय अमेरिका के राष्ट्रपति कौन थे? तो पेरिस शांति सम्मेलन के समय अमेरिका के राष्ट्रपति वुडरो विल्सन थे, ठीक है, ध्यान रखेंगे इस बात को। अगला प्रश्न एक सौ इक्यावन नंबर, पेरिस शांति सम्मेलन में वुडरो विल्सन ने अपने कितने सिद्धांतों के साथ भाग लिया था? तो वुडरो विल्सन ने अपने चौदह सिद्धांतों के साथ पेरिस शांति सम्मेलन में भाग लिया था। बढ़िया प्रश्न ये। एक सौ बावन नंबर क्वेश्चन से पेरिस शांति सम्मेलन का अध्यक्ष कौन था? तो वुडरो विल्सन ही थे। पेरिस शांति सम्मेलन क्या है? तो प्रथम विश्व युद्ध की समाप्ति के बाद में पेरिस में विजयी देशों का जो सम्मेलन हुआ था, जो देश जीते थे उन्हीं का सम्मेलन हुआ था, तो उसी को पेरिस शांति सम्मेलन कहा जाता है कि दोबारा से युद्ध ना हो, इसीलिए ये इकट्ठा किया गया था। लीग ऑफ नेशन का निर्माण किस सम्मेलन की देन है? लीग ऑफ नेशन पेरिस शांति सम्मेलन के निर्णय के आधार पर ही बनाया गया था। 155 नंबर क्वेश्चन से पेरिस शांति सम्मेलन में भाग लेने वाले बताएं, पेरिस शांति सम्मेलन में भाग लेने वाले चार बड़े लोग कौन थे? तो अमेरिका के राष्ट्रपति थे वुडरो विल्सन, इंग्लैंड के प्रधानमंत्री थे लॉयड जॉर्ज, फ्रांस के प्रधानमंत्री थे क्लीमेंस, क्लीमेंसो इटली और मतलब क्लीमेंसो, और इटली के प्रधानमंत्री थे आयरलैंडो, ठीक है, आयरलैंडो। तो ये सब विजयी देश थे, ठीक है, मित्र राष्ट्र थे, तो इन सभी लोगों ने एक प्रकार से शांति सम्मेलन किया था और वर्साय की संधि हुई थी, उसके बाद में कई सारी संधियां की गई थी इसमें। आगे देखेंगे एक सौ छप्पन नंबर क्वेश्चन से वर्साय की संधि का सबसे उल्लेखनीय अंश क्या है बताएं। वर्साय की संधि का सबसे उल्लेखनीय अंश है वर्साय की संधि के द्वारा राष्ट्र संघ की स्थापना होती है, लीग ऑफ नेशन की स्थापना होती है। अगला प्रश्न एक सौ सत्तावन नंबर प्रश्न आपकी स्क्रीन पर आ चुका है, फटाफट से आप लोग देखने का प्रयास करेंगे। वर्साय की संधि के अनुसार जर्मनी को कितना जुर्माना मित्र राष्ट्रों को देना पड़ा था? जर्मनी को 50 करोड़ पाउंड क्षतिपूर्ति के लिए मित्र राष्ट्रों को चुकाना था।
अगला क्वेश्चन से एक सौ अट्ठावन नंबर क्वेश्चन आप देखेंगे, वर्साय की संधि के अनुसार किन साम्राज्यों का अंत किया गया था? तो वर्साय की संधि के अनुसार ऑस्ट्रिया तथा हंगरी साम्राज्य का अंत कर दिया गया था। एक सौ उनसठ नंबर क्वेश्चन से चेकोस्लोवाकिया किसके विलय होने से बना? तो ऑस्ट्रेलिया साम्राज्य में बोहेमिया व मोराविया को सम्मिलित कर लेने से चेकोस्लोवाकिया की स्थापना करी गई थी। आगे देखेंगे अगला क्वेश्चन एक सौ साठ नंबर, वर्साय की संधि पर जर्मनी ने कैसे हस्ताक्षर किया था? तो वर्साय की संधि पर जर्मनी ने विशाल शक्ति के दबाव के कारण से हस्ताक्षर किया था। एक सौ इकसठ नंबर प्रश्न, वर्साय की संधि का जर्मनी की सैनिक व्यवस्था पर क्या प्रभाव पड़ा? जर्मनी के सभी सैनिक अंगों पर कठोरतापूर्वक अंकुश लगा दिया गया। एक सौ बासठ नंबर है, हिटलर ने वर्साय की संधि को क्यों फाड़ डाला? शर्त, संधि की शर्त जर्मनी पर थोपी गई, जिससे जर्मन असंतुष्ट नहीं थे, संतुष्ट नहीं थे। ज्यों ही उनको अवसर मिला, हिटलर ने वर्साय की संधि को एक रद्दी कागज की तरह फाड़ डाला। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ चुका है। एक सौ तिरसठ नंबर, पेरिस शांति सम्मेलन जो कि 1919 में हुआ था, इसके बारे में बताएँ। 11 नवंबर 1918 को युद्ध विराम होता है प्रथम विश्व युद्ध की संधि मतलब के बाद पेरिस में एक शांति सम्मेलन होता है युद्ध के बाद में, जिसमें 32 राष्ट्रों के 70 प्रतिनिधियों ने शामिल मतलब कि इसमें भाग लिया था। यह सम्मेलन पेरिस में 18 जनवरी 1916 को प्रारंभ हुआ था। इस सम्मेलन में परास्त देशों को आमंत्रित नहीं किया गया था, ये बात भी ध्यान रखेंगे। अठारह जनवरी उन्नीस सौ उन्नीस, सोलह नहीं, उन्नीस सौ उन्नीस। अगला क्वेश्चन आप देखेंगे एक सौ चौसठ नंबर क्वेश्चन से पेरिस शांति सम्मेलन की प्रमुख समस्याएँ क्या थीं? पहली समस्या यह थी कि आदर्शवादी और कूटनीति का संघर्ष हो रहा था। दूसरी बात, प्रतिनिधियों की बहुलता और विविध धारणाएँ, ये भी एक समस्या थी। दूसरी बात, पेरिस का विषाक्त प्रतिशोधात्मक वातावरण भी था। सुनिश्चित एवं स्पष्ट योजना का अभाव था। कर्णधारों में मतैक्य का अभाव था, यानी कि सभी अपने अपने हिसाब चल रहे थे। जर्मन उपनिवेशों की समस्या भी थी। तो ये पेरिस शांति सम्मेलन की प्रमुख समस्याएँ थीं। पेरिस शांति आंदोलन का लक्ष्य क्या था? पेरिस शांति सम्मेलन का उद्देश्य था मात्र युद्ध के स्थान पर एक दृढ़, न्यायपूर्ण और शांति स्थापित करना ही नहीं, बल्कि शांति को अस्थायी बनाने की व्यवस्था भी करना था, ताकि भविष्य में भी युद्ध ऐसा ना हो। दीर्घकालीन युद्ध और संघर्ष में विध्वंस यूरोप की सामाजिक आर्थिक व्यवस्था को नए आधार पर पुनर्स्थापित करना था। एक सौ छाछठ नंबर प्रश्न है, पेरिस की संधि। पेरिस में पाँच संधियाँ हुई थी। पहली संधि थी जर्मनी के साथ वर्साय की संधि, 28 जून 1919 ईस्वी को हुई थी। इसके अलावा ऑस्ट्रेलिया के साथ सेंट जर्मन की संधि हुई थी, बुल्गारिया के साथ न्यू दिल्ली की संधि हुई थी, हंगरी के साथ ट्रियानो की संधि हुई थी, टर्की के साथ सेवरे की संधि हुई थी। तो ये पॉइंट आप ध्यान रखेंगे, बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न है ये, ठीक है। हंगरी के साथ कौन सी संधि हुई थी? ट्रियानो की, टर्की के साथ सेवरे की, बल्गारिया के साथ न्यू न्यू दिल्ली की, और ऑस्ट्रेलिया के साथ सेंट जर्मनी की संधि, और जर्मनी के साथ वर्साय की संधि।
आगे देखेंगे अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ चुका है। अगला प्रश्न एक सौ सड़सठ नंबर, वर्साय की संधि जो 1919 में हुई थी, या वर्साय की संधि का क्या प्रारूप था? तो 6 मई 1919 को वर्साय की संधि का अंतिम प्रारूप बन करके तैयार हुआ। 230 पृष्ठों में छपा यह संधि पत्र 15 भागों में बटा हुआ था। इसमें चार सौ उनतालीस धाराएँ थीं, बीस हज़ार शब्द थे। यह संधि जर्मनी से की गई थी, ठीक है। आगे देखेंगे एक सौ अड़सठ नंबर क्वेश्चन है। एक सौ अड़सठ नंबर प्रश्न आपकी स्क्रीन पर आ चुका है, बढ़िया प्रश्न है। देखें, सेंट जर्मन की संधि कब और किसके बीच हुई थी? सेंट जर्मन की संधि ऑस्ट्रिया के साथ, ऑस्ट्रिया के साथ की गई थी, क्योंकि यह पेरिस के पास एक से मतलब कि एक जो है सेफ जर्मन नामक स्थान पर हुई थी, सेंट जर्मन नामक स्थान पर हुई थी। ऑस्ट्रिया के प्रतिनिधियों ने संधि पत्र 10 सितंबर 1919 को हस्ताक्षर किए थे। अगला प्रश्न एक सौ उनहत्तर नंबर, वर्साय की संधि की प्रमुख व्यवस्थाएँ क्या थीं? वर्साय की संधि की प्रमुख व्यवस्थाएँ थीं सैनिक व्यवस्थाएँ, प्रादेशिक व्यवस्थाएँ, क्षतिपूर्ति और आर्थिक व्यवस्थाएँ, न्यायिक व्यवस्थाएँ, तमाम प्रकार की व्यवस्थाएँ थीं। अगला प्रश्न एक सौ सत्तर नंबर, क्लीमेंसो कौन था? तो फ्रांस के प्रधानमंत्री थे क्लीमेंसो। शांति सम्मेलन के समय 80 वर्ष का वृद्ध व्यक्ति था ये। उसे सम्मेलन का शेर या वयोवृद्ध केसरी की संज्ञा भी दी जाती है क्लीमेंसो को। यूरोप की तत्कालीन परिस्थितियों का जितना विशद ज्ञान जो है क्लीमेंसो का था, शायद ही उसे सम्मेलन में कोई दूसरा इनके इतना ज्ञानी उपस्थित हुआ रहा होगा। एक सौ इकहत्तर नंबर क्वेश्चन से न्यू दिल्ली की संधि के बारे में कुछ बताएँ। देखिए, यह संधि न्यू दिल्ली की संधि जो हुई थी वो 27 नवंबर 1919 को बुल्गारिया के साथ की गई थी, जिस संधि में कहा गया कि यूनान को थ्रेस का समुद्र तट व पश्चिमी बुल्गारिया के कुछ प्रदेश युगोस्लाविया को देना पड़ेगा। इसके अलावा बुल्गारिया की जल सेना समाप्त कर दी गई, समाप्त करके दस हज़ार तक सैनिक कर दिया गया कि दस हज़ार तक सैनिक रख सकते हो, इससे ऊपर नहीं रख सकते। बुल्गारिया पर 35 करोड़ रुपए युद्ध जुर्माना लादा गया, जो सैंतीस किसको किस्तों में देना होता था, मतलब कि देना था इनको, बुल्गारिया, मतलब किसको क्या बोलते हैं, बुल्गारिया को। बहत्तर नंबर प्रश्न, एक सौ बहत्तर नंबर, ट्रियानो की संधि कब और किसके किन देशों के बीच में हुई थी? यह संधि हंगरी के साथ हुई थी। जून सन 1920 ईस्वी को इसके अनुसार ट्रांसिल्वेनिया रोमानिया को और क्रीसिया सर्बिया को दे दिया गया। हंगरी को ऑस्ट्रेलिया से अलग, ऑस्ट्रिया से अलग कर दिया गया। अगला प्रश्न, सेब्रे की संधि कब और किसके मध्य हुई थी? तो यह संधि तुर्की की भगोड़ी सरकार के साथ हुई थी, यह 10 अगस्त 1920 ईस्वी को हुई थी। एक सौ चौहत्तर नंबर प्रश्न, लोसान की संधि के दो निर्णय लिखिए। इस संधि के द्वारा निर्णय लिए गए। पहला, पूर्वी थ्रेस, स्मारना और आर्मीनिया, मतलब कि आर्मीनिया टर्की को लौटा दिए गए। इसके अलावा मेसोपोटामिया, सूडान, सीरिया, अरब, मिस्र, साइप्रस, फिलिस्तीन पर उसका अधिकार छीन लिया गया। तो ये सब एक प्रकार से लोसान की संधि के निर्णय हैं।
एक सौ पचहत्तर नंबर क्वेश्चन है, बोल्शेविक की क्रांति कब हुई थी? बोल्शेविक की क्रांति 1917 ईस्वी में हुई थी, ये बात ध्यान रखेंगे। बोल्शेविक क्या है? बोल्शेविक रूस का एक राजनीतिक समूह है, ठीक है, इसीलिए इसको रूस की क्रांति को बोल्शेविक क्रांति भी कहते हैं। रूस में 1917 ईस्वी में क्रांति का नाम बोल्शेविक की क्रांति क्यों पड़ा? रूस में सन 1917 ईस्वी में बोल्शेविक राजनीतिक समूह के द्वारा क्रांति की दशा व दिशा का निर्धारण एवं सक्रिय भूमिका निभाने के कारण से इसका नाम बोल्शेविक क्रांति पड़ा था। अगला क्वेश्चन से एक सौ अठहत्तर नंबर क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ चुका है। बोल्शेविक की क्रांति का क्या परिणाम हुआ बताएं। बोल्शेविक की क्रांति का क्या परिणाम हुआ? बोल्शेविक क्रांति के फलस्वरूप निकोलस की तानाशाही, एक तंत्री तथा स्वेच्छाचारी शासन एवं पूंजीपतियों एवं सामंतों का अंत हुआ। एक सौ उन्यासी नंबर क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ चुका है। बोल्शेविक क्रांति का समय तथा आर्थिक कारण क्या था? देखिए, उस समय रूस में उच्च वर्ग के लोगों को सारे अधिक, अधिकार प्राप्त थे और निम्न वर्ग को किसी भी प्रकार का अधिकार नहीं था। निम्न वर्ग की आर्थिक स्थिति बहुत दयनीय थी, फलस्वरूप बोल्शेविक क्रांति का जन्म हुआ। 180 नंबर प्रश्न, बोल्शेविक की क्रांति का उत्पादन और वितरण साधनों पर क्या प्रभाव पड़ा? तो बोल्शेविक क्रांति के फलस्वरूप उत्पादन एवं वितरण के साधनों पर राज्यों का नियंत्रण स्थापित हो गया। अगला क्वेश्चन एक सौ इक्यासी नंबर प्रश्न है, बोल्शेविक क्रांति का रूस के आर्थिक विकास पर क्या प्रभाव पड़ा? तो इस क्रांति के फलस्वरूप रूस वैज्ञानिक तकनीकी के माध्यम से आर्थिक विकास की ओर बढ़ा। ओके, आगे देखेंगे अगला प्रश्न एक सौ बयासी नंबर प्रश्न है, सोलह वर्ष के बच्चों के लिए शिक्षा को निःशुल्क एवं अनिवार्य किस क्रांति के परिणाम स्वरूप किया गया? तो बोल्शेविक क्रांति के परिणाम स्वरूप किया गया था। अगला क्वेश्चन एक सौ तिरासी नंबर, बोल्शेविक क्रांति के नायक कौन थे? बोल्शेविक क्रांति के नायक थे Vladimir Ilyich Lenin. Next question आप देखेंगे, अगला प्रश्न है, व्लादिमीर इलिच लेनिन का जन्म कब हुआ था? तो इनका जन्म हुआ था 1870 ईस्वी में। अगला प्रश्न, रूस में कम्युनिस्ट शासन के संस्थापक कौन थे? तो रूस में कम्युनिस्ट शासन के संस्थापक व्लादिमीर इलिच लेनिन ही थे। ठीक है, ये बात आप ध्यान रखेंगे। अगला प्रश्न एक सौ छियासी नंबर क्वेश्चन आप देखेंगे, रूस में जमीन को सार्वजनिक संपत्ति कब घोषित किया गया? फटाफट से आप लोग बताने का प्रयास करेंगे। तो रूस में जमीन को सार्वजनिक संपत्ति के रूप में बोल्शेविक ने अक्टूबर की क्रांति के तुरंत बाद रूस में जमीन को सार्वजनिक संपत्ति घोषित कर दिया। ठीक है, एक सौ सतासी नंबर प्रश्न है, रूसी कम्युनिस्ट पार्टी का क्रांति से पहले क्या नाम था? तो रूसी कम्युनिस्ट पार्टी का क्रांति से पहले आ, क्या नाम था? बोल्शेविक पार्टी नाम था उसका। ठीक है, ये बात आप ध्यान रखेंगे। एक सौ अठासी नंबर क्वेश्चन है, रूस के सामाजिक, आर्थिक और राजनीतिक हालात 1905 से पहले कैसे थे? तो 1905 से पहले रूस के सामाजिक, आर्थिक और राजनीतिक स्थिति जनसाधारण के लिए बहुत ही जो है बहुत ही दयनीय थी। एक सौ नवासी नंबर क्वेश्चन है, रूस में प्रश्न क्या पूछा गया आपसे भैया? एक सौ नवासी नंबर प्रश्न आपकी स्क्रीन पर आ चुका है, फटाफट से आप लोग देखने का प्रयास करेंगे। प्रश्न है, रूस में मास्को तथा सेंट पीटर्सबर्ग क्या था? तो मास्को तथा सेंट पीटर्सबर्ग रूस के प्रमुख औद्योगिक क्षेत्र थे।
एक सौ नब्बे नंबर प्रश्न, चर्च पर किसका अधिकार था? तो जार का अधिकार हुआ करता था चर्च पर। कुलीन वर्ग में कौन आते थे? कुलीन वर्ग में सैनिक जो होते थे कुलीन वर्ग में आते थे। अगला प्रश्न एक सौ बानबे नंबर, लेनिन सरकार की अध्यक्षता में किस नवीन सरकारों की स्थापना की गई थी? तो लेनिन सरकार की अध्यक्षता में बाह्य सचिव ट्रॉट्स्की और आंतरिक सचिव स्टालिन की स्थापना करी गई थी। अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर आ चुका है एक सौ तिरानबे, रूसी क्रांति के समय रूस में किस वंश का शासन था? तो प्राचीन रोमनेव वंश का शासन था रूसी क्रांति के समय रूस में, ठीक है, प्राचीन रोमनेव वंश का। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर आ चुका है, प्रश्न इंपॉर्टेंट है परीक्षा की दृष्टि से आपके बताने का प्रयास करेंगे। चले, प्रश्न है रूसी क्रांति के समय वहाँ का शासक कौन था? तो रूसी क्रांति के समय वहाँ का शासक कौन था भैया? निकोलस द्वितीय जो था, ये रूसी क्रांति के समय वहाँ का शासक था। आगे देखेंगे अगला क्वेश्चन है एक सौ पंचानबे नंबर, निकोलस किस साधु के हाथों की कठपुतली थी? बताएँ। निकोलस जो था किस साधु के हाथों की कठपुतली था? तो साइबेरियन साधु रासपुतीन के हाथों का एक प्रकार से कठपुतली था ये निकोलस। अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर आ चुका है, बोल्शेविक दल का नेता कौन था? तो लेनिन जो था ये बोल्शेविक दल का नेता था। क्लियर। आगे देखेंगे अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर आ चुका है एक सौ सत्तानबे नंबर प्रश्न, रूस में पहली क्रांति कब हुई? तो रूस में पहली क्रांति हुई थी बोल्शेविक क्रांति, सात नवंबर 1917 ईस्वी को प्रारंभ हुई थी। अगला क्वेश्चन है एक सौ अट्ठानबे नंबर, मेनशेविको का प्रमुख नेता कौन था? तो करेंस्की जो था ये मेनशेविको का प्रमुख नेता था। आगे देखेंगे अगला क्वेश्चन है एक सौ निन्यानबे नंबर प्रश्न आप देखेंगे, रूसी समाजवादी रूसी समाजवादी प्रजातांत्रिक दल की स्थापना कब हुई थी? तो अठारह सौ तिरासी में हुई थी रूसी समाजवादी प्रजातांत्रिक दल की स्थापना, ये बात आप ध्यान रखेंगे। अगला क्वेश्चन आप देखेंगे, अगला प्रश्न आपके स्क्रीन पर आ चुका है, द्वितीय विश्व युद्ध कब प्रारंभ हुआ था? बताएँगे सभी लोग। द्वितीय विश्व युद्ध कब प्रारंभ हुआ था भैया? द्वितीय विश्व युद्ध जो प्रारंभ हुआ था एक सितंबर उन्नीस सौ उनतालीस को प्रारंभ हुआ था, ठीक है। छः वर्षों तक युद्ध चला था, 1945 में ये युद्ध समाप्त हुआ था। नागासाकी और हिरोशिमा पर बम फेंका था किसने? अमेरिका ने, उसके बाद में समाप्त हुआ था। अगला प्रश्न आप देखेंगे, साइरिल फाल्ज ने द्वितीय विश्व युद्ध का कारण क्या माना था? तो साइरिल फाल्ज ने द्वितीय विश्व युद्ध का मूलतः एक प्रतिशोधात्मक युद्ध माना कि भाई ये चूंकि अन्याय हुआ वर्साय की संधि में जर्मनी के साथ, और भी जो मित्र मतलब कि जो आ, वो राष्ट्र थे, गुट वाले राष्ट्र थे, उनके साथ क्या हुआ, उनके साथ अन्याय किया गया और इसीलिए अपने प्रतिशोध लेने के लिए दोबारा से युद्ध एक प्रकार से इन लोगों ने लड़ा, ठीक है। आ, दो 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 सौ दो नंबर प्रश्न आपकी स्क्रीन पर आ चुका है।
द्वितीय विश्व युद्ध किस किस के बीच में हुआ था? द्वितीय विश्व जो था वो धुरी राष्ट्र और मित्र राष्ट्र के बीच में हुआ था। अच्छा, धुरी राष्ट्रों में कौन कौन से देश शामिल थे? तो धुरी राष्ट्रों में जर्मनी शामिल था, इटली शामिल था, जापान था और ऑस्ट्रिया था, ठीक है। तो जर्मनी, इटली, जापान और ऑस्ट्रिया ये चारों देश एक तरफ थे और मित्र राष्ट्र जो थे उनमें उनमें और भी देश शामिल थे, जैसे उसमें मुख्य रूप से ब्रिटेन शामिल था, फ्रांस शामिल था, सोवियत संघ शामिल था और अमेरिका शामिल था, ठीक है। अमेरिका बाद में आकर के शामिल होता है इसमें। रूस और अमेरिका एक ही तरफ थे। लेकिन शीत युद्ध में जब हुआ, शीत युद्ध जो है उसमें अमेरिका और रूस के बीच में होता था शीत युद्ध, जो एक प्रकार से आ, उसमें हथियारों का प्रयोग नहीं किया गया था ज़्यादा, लेकिन फिर भी एक वैचारिक द्वंद्व होता था। द्वितीय विश्व युद्ध में किसकी जीत हुई? तो 1944 ईस्वी के अप्रैल मई महीने में सोवियत रूस, सोवियत और पोलैंड की सेनाओं ने बर्लिन पर कब्जा कर लिया और 8 मई 1945 को जर्मनी के जर्मनी ने बिना शर्त आत्मसमर्पण कर दिया, जिससे युद्ध समाप्त हो गया। दो हज़ार दो सौ मतलब कि 204 नंबर प्रश्न है, द्वितीय विश्व युद्ध में भारत किसके पक्ष में था? द्वितीय विश्व युद्ध में भारत किसके किसके पक्ष में होगा? तो सभी लोग बताएं फटाफट से आप बताएंगे, द्वितीय विश्व युद्ध में भारत जो था किसके पक्ष में था भैया? तो द्वितीय विश्व युद्ध में भारत जो था वो ब्रिटिश उपनिवेश था, चूँकि ब्रिटेन का शासन यहाँ पर था। अब जब जो ब्रिटेन बोलेगा वही द्वितीय विश्व युद्ध में भारत करेगा, तो इसलिए भारत ने भी नाजी जर्मनी के विरुद्ध उन्नीस सौ उनतालीस में युद्ध की घोषणा कर दी थी, ठीक है। यानी ये एक प्रकार से अच्छा, जर्मनी के हिटलर से ही मिलने नेताजी सुभाष चंद्र बोस गए थे, क्योंकि भारत वाले भी इंग्लैंड से एकदम से जो है एकदम से वो हो चुके थे, क्या बोलते हैं, बोर हो चुके थे कि भाई ये यहाँ से जा ही नहीं रहे थे। तो नेताजी सुभाष चंद्र बोस जो है जर्मनी चले जाते हैं इनसे मिलने हिटलर से। अगला क्वेश्चन है, द्वितीय विश्व युद्ध का मुख्य कारण क्या था? द्वितीय विश्व युद्ध का मुख्य कारण था वर्साय की संधि, ठीक है। द्वितीय वर्साय की संधि में बहुत ज़्यादा एक प्रकार से एक तरफा निर्णय लिया गया और इसमें एक प्रकार से जर्मनी को बहुत ज़्यादा एक प्रकार से लज्जित भी किया गया और उसका सब कुछ छीन लिया गया। इस कारण से जर्मनी बहुत ज़्यादा एक प्रकार से उसकी प्रतिशोध की अग्नि में धधक रहा था और वो परिणाम निकला द्वितीय विश्व युद्ध। संयुक्त राष्ट्र की दिशा में पहला प्रयास किसने मतलब किसे माना जाता है? संयुक्त राष्ट्र की दिशा में पहला प्रयास सेंट जेम्स घोषणा को माना जाता है। 207 नंबर प्रश्न, संयुक्त राष्ट्र संघ की स्थापना किस वर्ष हुई थी? संयुक्त राष्ट्र संघ की स्थापना 1945 ईस्वी में हुई थी। अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर आ चुका है। अ, अगला क्वेश्चन क्या है आपका? संयुक्त राष्ट्र संघ की स्थापना हेतु, संयुक्त राष्ट्र संघ की स्थापना हेतु सैन फ्रांसिस्को सम्मेलन किसकी अध्यक्षता में हुआ था? तो संयुक्त राष्ट्र संघ की स्थापना हेतु सैन फ्रांसिस्को सम्मेलन 1945 ईस्वी में लॉर्ड हैलीफैक्स की अध्यक्षता में हुआ था। ये बात आप ध्यान रखेंगे। आगे देखेंगे, अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर आ चुका है। फटाफट से वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल पर अगर नए आए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। दो सौ नौ <coughs> 209 नंबर क्वेश्चन है, संयुक्त राष्ट्र संघ दिवस कब मनाया जाता है? संयुक्त राष्ट्र संघ दिवस मनाया जाता है 24 अक्टूबर को, ध्यान रखेंगे इस बात को, परीक्षा में आता है प्रश्न, क्योंकि 24 अक्टूबर 1948 को स्थापना हुई थी उसकी। अगला क्वेश्चन है, संयुक्त राष्ट्र संघ के पहले महासचिव कौन थे? संयुक्त राष्ट्र संघ के पहले महासचिव थे कौन? ट्रिगवेली, ऑप्शन मतलब कि इसका ये ठीक है, ध्यान रखेंगे। 211 नंबर प्रश्न, संयुक्त राष्ट्र संघ के महासचिव कार्यकाल कितने वर्ष होता है? संयुक्त राष्ट्र संघ के महासचिव का कार्यकाल पाँच साल का होता है। कितने साल का भैया? पाँच साल का होता है। आगे देखेंगे अगला क्वेश्चन है, किस महान व्यक्ति ने किस महान व्यक्ति ने संयुक्त राष्ट्र संघ की स्थापना का मुख्य उद्देश्य विश्व शांति बताया? तो केल्सन ने संयुक्त राष्ट्र संघ के गठन का मुख्य उद्देश्य बताया विश्व शांति। आगे देखेंगे अगला क्वेश्चन है, संयुक्त राष्ट्र संघ के मूल सदस्यों की संख्या कितनी थी? संयुक्त राष्ट्र संघ के मूल सदस्यों की संख्या कितनी थी भैया? तो मूल सदस्यों की संख्या इक्यावन थी। आगे देखेंगे अगला प्रश्न है, संयुक्त राष्ट्र संघ के आर्थिक कार्यों को संपन्न करने के लिए मुख्य रूप से कौन-कौन से संगठन स्थापित किए गए थे? तो पहला संगठन था अंतर्राष्ट्रीय श्रम संगठन, दूसरा संगठन था खाद्य और श्रमिक कृषि संगठन, तीसरा संगठन था अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष और चौथा था अंतर्राष्ट्रीय वित्त निगम। ठीक है, ये बात आप ध्यान रखेंगे। अंतर्राष्ट्रीय श्रम संगठन और इसके अलावा खाद्य कृषि संकट संगठन, अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष और अंतर्राष्ट्रीय वित्त निगम, ये सभी संगठन स्थापित किए गए थे संयुक्त राष्ट्र संघ के आर्थिक कार्यों को पूरा करने के लिए, संपन्न करने के लिए। ठीक है, 215 नंबर क्वेश्चन आप देखेंगे। 215 नंबर प्रश्न, संयुक्त राष्ट्र संघ की संचार में, संचार के क्षेत्र में क्या उपलब्धियां थी? तो संयुक्त राष्ट्र संघ ने विभिन्न देशों में के बंद जो है संचार, डाक, यातायात सुविधाओं को सरल बनाने के लिए कई संगठनों को बनाया था, ताकि एक प्रकार से संचार जो है आगे बढ़े। संचार के क्षेत्र में बहुत योगदान रहा है इंग्लैंड के लोगों का। आगे देखेंगे अगला प्रश्न 216 नंबर प्रश्न है, विश्व स्वास्थ्य संगठन किसकी देन है? तो विश्व स्वास्थ्य संगठन संयुक्त राष्ट्र संघ की देन है। संयुक्त राष्ट्र संघ के द्वारा स्वास्थ्य और कल्याण के क्षेत्र में बनाई गई एक समिति या संगठन है विश्व स्वास्थ्य संगठन, जिसको आप वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन बोलते हैं, डब्ल्यू एच ओ भी बोलते हैं आप इसको। ठीक है, क्लियर, आगे बढ़ा जाए, चले। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ चुका 217 नंबर, संयुक्त राष्ट्र संघ की विफलता के क्या कारण थे? संयुक्त राष्ट्र संघ की विफलता के क्या कारण थे? देखिए इस, इसकी विफलता के कई कारण थे। पहला कारण था संविधान की दुर्बलता, दूसरा संरचना की दुर्बलता, तीसरा अमेरिका का असहयोग, चौथा वर्साय की उपज और पांचवा राष्ट्र सदस्य मतलब कि सदस्य राष्ट्रों की सर्व स्वार्थपरकता और <coughs> छठा था निशस्त्रीकरण की विफलता। यानी जो निशस्त्रीकरण के नियम थे, निशस्त्रीकरण का मतलब होता है कि शस्त्रों को ना रखना, शस्त्रों को कम करना।
सातवां है विश्वव्यापी आर्थिक संकट। ये सभी कारण थे जिससे संयुक्त राष्ट्र संघ विफल हुआ। आगे देखेंगे दो सौ अठारह नंबर की दो सौ अठारह नंबर प्रश्न है, संयुक्त राष्ट्र संघ की विफलता का मुख्य कारण क्या था? संयुक्त राष्ट्र संघ की विफलता का मुख्य कारण था वर्साय की संधि। अगला क्वेश्चन है दो, दो सौ उन्नीस नंबर प्रश्न है, संयुक्त राष्ट्र संघ का मुख्यालय कहाँ है? तो संयुक्त राष्ट्र संघ का मुख्यालय जिनेवा स्विट्जरलैंड में है। अगला प्रश्न 220 नंबर, संयुक्त राष्ट्र संघ का जन्म कब और कैसे हुआ? संयुक्त राष्ट्र संघ का जो जन्म हुआ यह अमेरिका में सैन फ्रांसिस्को नामक स्थान पर संयुक्त राष्ट्र का पहला अधिवेशन हुआ, जिसमें 50 राष्ट्रों ने एक प्रारूप पर हस्ताक्षर किया और 26 जून 1945 को संयुक्त राष्ट्र संघ की स्थापना कर दी। 24 अक्टूबर 1945 को संयुक्त राष्ट्र संघ का प्रादुर्भाव हुआ। यहाँ पर मेरे मुँह से 1948 निकल गया था तो माफ़ी चाहूँगा। 24 अक्टूबर 1945 को संयुक्त राष्ट्र दिवस मतलब कि संयुक्त राष्ट्र दिवस पहले दिन मनाया गया 24 अक्टूबर को। 1945 में चूंकि इसकी स्थापना हुई थी तो उसी लिए मनाया जाता है। दो सौ इक्कीस नंबर प्रश्न, संयुक्त राष्ट्र संघ के प्रधान अवयवों यानी अंग को बताइए। संयुक्त राष्ट्र संघ के कई अवयव हैं। पहला है आपका साधारण महासभा, दूसरा है सुरक्षा परिषद, तीसरा है आर्थिक और सामाजिक परिषद, चौथा है न्याय परिषद, पांचवा है अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय और छठा है आपका सचिवालय। ठीक है, ध्यान रखिएगा। आगे बढ़ते हैं, एक बार फटाफट से आप लोग वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। चैनल पर अगर नए आए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है ये सब, ध्यान रखेंगे। 222 नंबर प्रश्न है, संयुक्त राष्ट्र संघ की सदस्यता कैसे प्राप्त की जाती है? तो संयुक्त राष्ट्र संघ की सदस्यता जो है वो एक प्रकार से संयुक्त राष्ट्र जो है संघ के चार्टर में दो प्रकार के सदस्यों की व्यवस्था करी गई है। प्रथम प्रकार के सदस्य वे राष्ट्र होते हैं जिन्होंने सैन फ्रांसिस्को सम्मेलन में भाग लिया था या चार्टर के विधान को स्वीकार किया था, और दूसरे वे प्रकार के सदस्य मतलब कि दूसरे प्रकार के सदस्य वे सदस्य होते हैं जिन्होंने संघ के उद्देश्यों एवं सिद्धांतों को स्वीकार कर प्रार्थना पत्र के जरिए सदस्य बने थे। तो दो प्रकार की सदस्यता ग्रहण करी जा सकती है संयुक्त राष्ट्र संघ की। अगला प्रश्न 223 नंबर, महासभा यानी साधारण सभा के बारे में कुछ बताएं। संयुक्त राष्ट्र सभा संयुक्त राष्ट्र संघ का एक अंग है, संयुक्त उसकी महासभा साधारण सभा संयुक्त राष्ट्र संघ का प्रमुख अंग है जिसमें समस्त सदस्यों को बैठने का हक है। इसका अधिवेशन साधारणतः वर्ष में एक बार सितंबर महीने के तीसरे बृहस्पतिवार को शुरू होता है और महासभा की बैठक जो होती है न्यूयॉर्क में ही होती है। ठीक है, ये बात आप ध्यान रखेंगे। आगे देखेंगे अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ चुका है, फटाफट से आप लोग देखने का प्रयास करेंगे। 224 नंबर क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ चुका है। प्रश्न सुरक्षा परिषद के बारे में कुछ बताएं। सुरक्षा परिषद किसे कहते हैं? तो सुरक्षा परिषद जो है संयुक्त राष्ट्र संघ का एक प्रमुख जो है निकाय है। सुरक्षा परिषद का मुख्य काम है अंतर्राष्ट्रीय शांति और सुरक्षा को बनाए रखना। संयुक्त सुरक्षा परिषद संयुक्त राष्ट्र संघ के सुरक्षा परिषद में अगर बात की जाए तो पांच अस्थायी देश हैं और दस अस्थायी देश हैं। जो अस्थायी देश होते हैं उनकी अगर बात की जाए तो अस्थायी देश जो हैं उनमें चीन शामिल है, फ्रांस शामिल है, सोवियत संघ शामिल है, ब्रिटेन शामिल है और संयुक्त राज्य अमेरिका शामिल है। अच्छा, इसमें क्या होता है, अस्थायी सदस्य ये सब हैं।
अस्थायी सदस्य जो होते हैं उनका उतना, उनको ज़्यादा उतना पावर नहीं होती जितना अस्थायी सदस्यों की होती है। दस और पाँच पंद्रह, कुल मिलाकर के सुरक्षा परिषद में कुल मिलाकर के पंद्रह सदस्य होते हैं। अच्छा, दस अस्थायी सदस्यों में भारत का भी नाम शामिल है, ठीक है। अब इसमें अस्थायी में भारत शामिल हो जाता, लेकिन क्यों नहीं शामिल हो पाता है? क्योंकि यहाँ पर इन पांचों देशों के पास, यानी जो अस्थायी देश हैं, चीन, फ्रांस, सोवियत संघ, ब्रिटेन और संयुक्त राज्य अमेरिका, इनके पास वीटो पावर होती है। अगर किसी मुद्दे पर संयुक्त राष्ट्र संघ में कोई चर्चा हो रही है और उस दौरान इन तीन, इन पांचों देशों में से किसी एक देश ने कहा कि भाई ये नहीं हो पाएगा, तो चीज़ भंग हो जाएगी, यानी कि वो एक प्रकार से सुरक्षा परिषद की दृष्टि से अगर देखें तो वो चीज़ पास नहीं होगी जब तक पांचों के हस्ताक्षर नहीं होंगे। किसी मुद्दे पर हर एक मुद्दे पर एक आध न एक आध देश टांग अड़ा देते हैं। जैसे भारत की बात हो तो भारत को सुरक्षा परिषद का अस्थायी सदस्य बनने के लिए एक प्रकार से चूंकि योग्य है भारत, और भारत देश जो है उस आगे बढ़ रहा है, हर क्षेत्र में एक प्रकार से अव्वल दर्जे का एक प्रकार से प्रतिक्रिया दे रहा है, तो इस कारण से इसको अस्थायी सदस्य बनना चाहिए। लेकिन क्या होता है कि चाइना हर बार जो है इसमें वीटो का सहारा लेकर के चाइना वीटो ले लेता है, यानी कि चाइना नहीं चाहता कि भाई भारत भी अस्थायी देश बने, ठीक है, ये बात ध्यान रखेंगे। भारत एक अस्थायी देश है सुरक्षा परिषद का, ये बात आप ध्यान रखेंगे। 225 नंबर प्रश्न, निषेधाधिकार, वीटो पावर। यही वीटो पावर है एक प्रकार से जो मैं आपको बता रहा था अभी, तो इसी वीटो पावर का प्रयोग करके अमेरिका मतलब कि चाइना जो है भारत को उसमें शामिल होने से रोक रहा है। अगला प्रश्न अंदर देखें, निषेधाधिकार यानी वीटो पावर क्या है। सुरक्षा परिषद के अस्थायी सदस्यों की प्रक्रिया संबंधी मामलों में निर्णय हेतु उपस्थिति अनिवार्य नहीं है, लेकिन महत्वपूर्ण मामलों में उपस्थिति अनिवार्य होती है। यदि महत्वपूर्ण मामलों में कोई अस्थायी सदस्य निर्णय के विरुद्ध मत देता है तो निर्णय अमान्य माना जाता है। यही अधिकारी अस्थायी सदस्यों का अधिकार, मतलब कि यह यही अधिकारी अस्थायी सदस्यों का वीटो अधिकार माना जाता है, ठीक है, तो ये वीटो पावर होता है। 226 नंबर क्वेश्चन है, अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय क्या है? अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय भी एक निकाय है, एक भाग है, एक अंग है, एक तत्व है, ठीक है, एक अवयव है, किसका? संयुक्त राष्ट्र संघ का। तो संयुक्त राष्ट्र के चार्टर के चौदहवें अध्याय में बानबे से लेकर के सोलह छियानबेवीं धारा तक इसके संगठन और क्षेत्राधिकार का उल्लेख किया गया अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय के बारे में। इसका मुख्यालय हेग यानी हॉलैंड में स्थित है। इसमें पंद्रह न्यायाधीश नौ वर्ष के लिए नियुक्त किए जाते हैं। न्यायालय के सभी निर्णय बहुमत से लिए जाते हैं, ये बात आप ध्यान रखेंगे। दो सौ सत्ताईस नंबर क्वेश्चन से सचिवालय। चार्टर के पंद्रहवें अध्याय में सत्तानबे से लेकर के धारा 101 तक संघ के कार्यों को संपादित करने वाले सचिवालय का वर्णन किया गया है। संयुक्त राष्ट्र संघ के सचिवालय में एक महासचिव और आवश्यकता के अनुरूप अन्य कर्मचारी होते हैं। महासचिव की नियुक्ति सुरक्षा परिषद की संस्तुति पर महासभा के द्वारा करी जाती है। जो संयुक्त राष्ट्र की महासभा होती है उसके द्वारा करी जाती है संस्तुति। महासचिव संयुक्त राष्ट्र संघ संघ का संयुक्त राष्ट्र का मुख्य न्याय मतलब मुख्य प्रशासकीय अधिकारी होता है जो महासचिव बनता है इसका, ठीक है।
सचिवालय का। अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर आ चुका है, अट्ठाईस नंबर क्वेश्चन, दो सौ अट्ठाईस नंबर क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर आ चुका है। फटाफट से आप लोग देखने का प्रयास करेंगे, बढ़िया प्रश्न परीक्षा की दृष्टि से। ऐसे ही प्रश्न आपकी परीक्षा में आते रहते हैं, ये बात ध्यान रखेंगे। एक बात और ध्यान रखेंगे, आप अगर अभी तक को करिकुलर मास्टर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो को करिकुलर मास्टर यूट्यूब चैनल को आप सब्सक्राइब कर लीजिएगा। इस चैनल पर आपके कैरियर से संबंधित तमाम प्रकार की वीडियोस दी जाती हैं। इसके अलावा आपके को करिकुलर जो परीक्षाएँ हैं, यानी जो अनिवार्य पेपर होता है, उसकी तैयारी वहाँ पर करवाई जाती है। तो आप जाकर के अभी विजिट करें चैनल पर और चैनल को सब्सक्राइब कर लें, ठीक है। और इसके अलावा बी ए करियर यूट्यूब चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वहाँ पर भी इन्फॉर्मेटिव वीडियो आपको मिलती रहती है। SHUKLA STUDY POINT Instagram पर आप हमको फॉलो कर सकते हैं, ठीक है। इंस्टाग्राम पर SHUKLA STUDY POINT से आईडी बनी हुई है, तो आप हमको फॉलो कर सकते हैं वहाँ पर। दो सौ अट्ठाईस नंबर क्वेश्चन है न्याय परिषद। न्याय परिषद की बात करें तो चार्टर का आठवां न्याय परिषद के संबंध में विचार करता है। अनुच्छेद 75 के अनुसार संयुक्त राष्ट्र संघ अपने अधिकार क्षेत्र के अंतर्गत न्याय क्षेत्रों के प्रशासन और नियंत्रण के लिए एक अंतर्राष्ट्रीय न्याय व्यवस्था स्थापित करेगा, जो समझौते के द्वारा संपादित होगा, ठीक है। तो न्याय परिषद है। दो सौ उनतीस नंबर क्वेश्चन है, आर्थिक और सामाजिक परिषद के बारे में बताएँ। तो ये भी संयुक्त राष्ट्र संघ का एक अंग है या एक निकाय है, आर्थिक और सामाजिक परिषद। आर्थिक और सामाजिक परिषद का संयुक्त राष्ट्र में महासभा और सुरक्षा परिषद के बाद तीसरा महत्वपूर्ण स्थान माना जाता है आर्थिक और सामाजिक परिषद का। इस संस्थान के माध्यम से संयुक्त राष्ट्र संघ के अराजनीतिक प्रकृति के उद्देश्यों को संपन्न किया जाता है, ये बात आप ध्यान रखेंगे। तो कुल मिलाकर के अगर मैं आपको बताऊँ तो संयुक्त राष्ट्र संघ जो है इसके प्रमुख अवयवों में सबसे पहली बात साधारण सभा यानी महासभा होती है एक, फिर उसके बाद में सुरक्षा परिषद होती है, फिर आर्थिक और सामाजिक परिषद होती है, उसके बाद न्याय परिषद भी शामिल है, और इसके अलावा अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय और सचिवालय, ये छह अंग इसमें शामिल हैं, ठीक है। 24 अक्टूबर 1945 को इसका एक प्रकार से स्थापना करी गई थी संयुक्त राष्ट्र संघ की, ये बात आप ध्यान रखेंगे, ओके। चलिए फिर तो ये सभी प्रश्न आप लोगों ने देख लिया। बहुत ही महत्वपूर्ण महत्वपूर्ण प्रश्नों को आज के वीडियो के माध्यम से मैंने चर्चा करा, जो कि आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण थे। चलिए वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल पर अगर नए आए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा, क्योंकि इसी प्रकार से इन्फॉर्मेटिव वीडियो मैं लगातार देता रहता हूं आपको। और आप लोग जो है बड़ी मेहनत के साथ पढ़ रहे हैं, आप लोगों के लगातार कमेंट आ रहे थे इस वीडियो को लेकर के, तो मैंने कहा बिल्कुल ये जो है वीडियो जो है ऑब्जेक्टिव परीक्षाओं के लिए और लिखित परीक्षाओं के लिए दोनों के लिए बहुत महत्वपूर्ण है, ये बात आप ध्यान रखेंगे, ठीक है। तो बिल्कुल टेंशन लेने की आपको ज़रूरत नहीं है, आपकी परीक्षा के लिए ही एक प्रकार से इतनी मेहनत मैंने करी है। तो आप प्लीज़ वीडियो को लाइक और चैनल पर अगर नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा, क्योंकि ऐसे ही वीडियोज़ मैं लगातार आपके लिए बनाता रहता हूँ और देता रहता हूँ आपको, ठीक है। चलें वीडियो को लाइक कर दें, चैनल पर अगर नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। बहुत बहुत धन्यवाद, मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में। बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी का, ठीक है। Good night, I love you. Video को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। महासंग्राम रिवीजन क्लास आपने देखी, देखिए 2024 और 2025 की परीक्षाओं के लिए सभी विश्वविद्यालयों के लिए महत्वपूर्ण है। मध्यकालीन इतिहास, जिसमें आपको history of modern world पढ़ना पड़ता है, चौदह सौ तिरपन से लेकर के 1950 तक के इतिहास के बारे में मैंने आपको बता दिया। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस और आंसर्स आज की वीडियो के माध्यम से हम लोग देखे, जो कि बी ए 4th semester के छात्र छात्राओं के लिए बहुत महत्वपूर्ण थे। एक बात और आपको बता दो, ठीक है।